नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार में चुनाव की घोषणा अगले महीने सितंबर में होनी है। एक समय जहां विपक्ष कोरोना की वजह से चुनाव का विरोध कर रहा था, वहीं अब बिहार का विपक्ष भी सीट बंटवारे को लेकर बैठकें शुरू कर चुका है। शायद विपक्ष भी चुनाव आयोग द्वारा चुनाव की तैयारियों की सक्रियता देख समझ चुका है कि ना नुकुर करने से कोई फायदा नहीं, चुनाव होना तो लगभग तय है। इसलिए अब हम भी बिहार विधानसभा 2020 की तरफ बढ़ते हैं और आज हम करेंगे समस्तीपुर विधानसभा सीट की बात। इतिहास बताता है कि समस्तीपुर की राजनीति हमेशा विकास के नाम और जातिवाद के संग्राम में फंसी रखती है। समस्तीपुर विधानसभा सीट पर पिछले दो चुनावों से राजद का कब्जा रहा है। अब इस सीट पर जीत और हार को समझने के लिए हम थोड़ा पीछे चलते हैं और शुरू करते हैं साल 2000 से। उस वर्ष हुए विधानसभा चुनाव में समस्तीपुर सीट पर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर के बेटे और जदयू के रामनाथ ठाकुर ने राजद के अशोक सिंह को ग्यारह हजार दो सौ बेरासी वोटों से हराया था। उसके बाद 2005 में जदयू ने एक बार फिर राजद को हरा अपना कब्जा इस सीट पर बरकरार रखा, लेकिन 2010 में राजद प्रत्याशी akhtarul islam shahin ने बाजी पलटते हुए जदयू के रामनाथ ठाकुर को करीबी मुकाबले में हराते हुए इस सीट पर राजद की लंबे समय बाद वापसी कराई। 2015 विधानसभा में राजद और जदयू ने साथ मिलकर चुनाव लड़ा था, इसलिए यह सीट जीते हुए दल राजद के खाते में ही रहा। इस बार राजद की भिड़ंत भाजपा की रेणु कुमारी से हुई, लेकिन महागठबंधन की आंधी में भाजपा की उम्मीदवार बिखर सी गई। महागठबंधन से राजद प्रत्याशी akhtarul islam shahin ने भाजपा की रेणु कुमारी को लगभग इकतीस हजार वोटों से हराया। 2017 में जदयू के दोबारा भाजपा से मिल जाने के बाद और समस्तीपुर विधानसभा के इतिहास को देखते हुए इसमें कोई दो राय नहीं था कि समस्तीपुर सीट पर इस बार के विधानसभा चुनाव में 2020 विधानसभा चुनाव में राजद के सामने जदयू एक बार फिर टक्कर देती दिखाई देती, अगर रामनाथ ठाकुर राज्यसभा सांसद नहीं बनते। रामनाथ ठाकुर के राज्यसभा सांसद बन जाने से ऐसा लग रहा है कि जदयू यहां की लड़ाई से अब बाहर हो चुकी है और इस सीट पर इस बार एनडीए से भाजपा या लोजपा का कोई उम्मीदवार राजद को टक्कर देते नजर आने वाला है। उम्मीद है कि भाजपा इस सीट पर एक बार फिर चुनाव लड़ती दिखाई दे सकती है। राजद के उम्मीदवार akhtarul islam shahin पिछले 10 सालों से इस सीट पर बने हुए हैं, जिस कारण उन्हें एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर का सामना करना पड़ सकता है। एनडीए भी इस सीट को दोबारा अपने कब्जे में करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ने वाली। अब देखना दिलचस्प होगा कि एनडीए गठबंधन अपने इस पुराने सीट को वापस ले पाती है या फिर राजद इस सीट पर हैट्रिक लगाती है।
समस्तीपुर विधानसभा की जनता वोट देने की बात पर फिलहाल चुप है। उनका कहना है कि वो देखना चाहते हैं कि एनडीए से कौन सा दल यहां अपना प्रत्याशी खड़ा करता है और किसे खड़ा करता है। यानी एक बात तो तय है कि वहां की जनता विकल्प की तलाश कर रही है। अब देखना है कि वो विकल्प कौन बनेगा। समस्तीपुर विधानसभा की जनता राजद के साथ ही जाती है या फिर किसी नए चेहरे और नए दल को मौका देती है। अगले महीने बिहार चुनाव की घोषणा के साथ इन सभी रहस्यों का पर्दा धीरे-धीरे अपने आप हटते चला जाएगा। बस थोड़ा इंतजार कीजिए। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।